हलो दोस्तों इस व्लोग में हम दिखाने जा रहे हैं कि दीपावली पर हम अपने खेतों में जा रहे हैं खेतों में हमारे जो देवता होते हैं उनकी पूजा करने के लिए तो पूजा किस तरह से की जाती है उसी पूरी विद्धी दिखाए जाएगी कि अपने खेट में खेट में देखो हमारी ट्वैल है अब खेट में जाने का रास्ता क्या है अब आपको दिखाता हूं यहां से अपने खेट में जा रहे हैं अब देखते हैं यह आगए यह त्वैल है हमारी अब जाने रुद्राक्स देख और यह आज हम खेतों में अब यह डर लग गया था मुझे तो को चार फेती खेत हैं मैं इस दोस्तों करने के खेत है है कि यह दोस्तों करने के खेत हैं यह घंकर त्वा रहें यह ने इस liberty करने के लिए मदेभ तो इनकी पूजा करने के लिए तो हम फूजा करने जा रहे हैं यह फूलो की माला करें दोगाव कि नाम प्राश्ट वाते कि तकंगाऊ में कि जह देवधाओ की नाम के कपड़े होते हैं वह लगाँ जाते हैं इसमें दूद है विद İs Yap में दोगाव साहिक, दाल दिया एक में दूसरी में भी डाल दिया है हो थे भतासे डाल देया हैं जब में यह पहले सत्या बनाया गया है कि तीनों देवताब होए हमने पहले सत्या बनाया है इस चावल का क्या किया गया है चाव तुड़ा जाता है तिलग के बाद तिलग के बाद तिलग लगाने के बाद पर चावल लगाए गए है यह जलाए है हमने तीनों दिये जल गए है तीनों देवताब के सामने एक एक दिया हमने रख दिया है यह यहां पे पैता से तीनों देवताब के सामने लगाद दिये हैं ये कितने पता से रख रहे हैं फाँ पांच पतासे क्यों रखते हैं आपर पांच साथ नौ यह पांच साथ नौ इस तरह से पतासे रखते हैं अब अब यह अगर बत्ती जलाए जाएगी अब यह अगर बत्ती लगा दिया अब यह अबने साइड में अगर बत्ती लगा दिया अब थे उताव पे अलाएलक दूब बत्ती हम लगा देंगे यह अब यह अब यह तिनो दूब बत्ती लगा दिया अब ऑना यह जल इसमें तोड़ा दूद मिलाय हुआ हुआ है यह जल से इनके उपर इनको घर बोलते हैं देवताओं के तो तीनों देवताओं के घरों में दूपत्यों गरा परशात रख दिये हैं कर दोस्तों कि अब विए हजातः ने हाथ कर करके तो दोस्तों यह थी हमारी इतुत की पूजा अब देवताओं को और देने हम जाएंगे बहुमियां पर वामा न जाकर महांपे पूजा करेंगे यहां पर यह राष्तेLR था कहलं मुझें नेमा तन्युद्व पैस्ठल काफी लोग कर रहे हैं काओं में क्या होता है सब लोग पूजा करते हैं यहां पर हम भूमियमाता की पूजा कर रहे हैं भूमियमाता की पूजा करने के बाद हम गाओं में एक हमारा मंदिर पड़ता है मंदिर में जाएंगे दोस्तों हम यहां पर गाहों के मंदीर में आ गए हैं मंदीर में अंदर जाकर हम मंदीर में फूजा करने के पर फिर हम अपने घर जाएंगे इसलाल हम मंदीर में फूजा कर रहे हैं यहां पर हमने अगरबत्ती जालागर के अगरबत्ती हमने अपने लगा दिये तो दोस्तों मैं इस वीडियो में क्यों यह दिखाना जाएंगा था कि कि किस तरह से हमारी पुरानी जो संस्क्रिती है और गाउं में किस तरह से पूजा करते हैं और इन चीजों कितना मेहतु दिया दिया जाता है पहले दिवाली का मतलब हमारे संस्कृति में केवल यह हो गया कि पटा के पटकाए और हमने पूजा की गर पे और बस लेकिन यह हमारा गाउं में किस तरह से मनानते वह दिखाया गया तोस्तों इस पूडियो में केवल इतना ही था तो मिलते हैं नेक्स पूडियो में